भारतिय सनमा की सबसे खुबसूरत अभिनेत्रियों में से एक अभिनेत्री जो संगीत और नृत्य में प्रशक्षित और पारंगत थी और सौंदर अभिने का अनूठा मेल थी हिंदिस सनमा की वो मशूर अभिनेत्री जिन्नोंने असी और नब्बे के दशक में एक से बढ़कर एक बहतरीन फिल्में दी और टॉप की अभिनेत्रियों में शुमार हो गए लेकिन क्या आप जानते हैं कि फिल्में पटकथा की तरह इस अभिनेत्री की असल जिन्दगी भी रोमांस एक्शन और ड्रामा से भरपूर रही क्या आपको पता है कि अपने दौर की सुपरस्टार अभिनेत्री श्री देवी के साथ कड़ी प्रतिस परधा होने के बावजूद इन्होंने उनके साथ दर्जनों फिल्मों में काम किया लेकिन कई साल दोनों में बातचीत बंद रही थी और क्या आप यकीन करेंगे कि इन्होंने एक शादी शुदा तीन बच्चों के पिता फिल्म डिरेक्टर से शादी की और पूरी इंडस्ट्री में मजाग का पात्र बन गए क्योंकि इनके पती ने इनसे शादी के बाद भी अपनी पहली पत्नी से रिष्टा कायम रखा और उनसे भी बच्चे पैदा करते रहे तो क्यों इस अभिनेत्री की परसनल लाइफ हमेशा विवादों का शिकार रही जब ये राजनिती में आई तो भी विवादों ने इनका पीछा नहीं छोड़ा और इन्हें नेताओं की अभधर टिपणियों का निशाना बनना पड़ा ये जानी मानिया भी नेत्री अब कहा है और आज किस हाल में ये जिन्दगी गुजार रही है बताएंगे और भी बहुत कुछ आप बने रहिए हमारे साथ नमस्कर दोस्तों मैं हूँ श्वेता जया और आप देख रहे हैं फिल्म में बातें दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं उस अधाकारा की जिन्होंने ना सिर्फ अपने रूप से बलकि अपने टैलेंट से भी दर्शकों को दिवाना बना दिया था जी हाँ यह हैं जानिमानी शत्सियत जया प्रदा लजेंडरी फिल्म मेकर सतेजीत रे जया प्रदा की सौंदर्य और अभिने से इतने अधिक प्रभावित थी कि उन्होंने जया प्रदा को विश्व की सुंदर्तम महिलाओं में से एक माना था तो वहीं इनकी अदाकारी और डृत्ते के भी लाखों कायल थे जो फिल्मों में इनकी एक जलक पाने को बेताब रहते थे तो चलिए आज इनके फिल्मोग्राफी के साथ साथ परसनल लाइफ से जुड़े कुछ दिल्चस्ट पहलूं से आपको रूबरू कराते हैं लेकिन जिन हालात में उल्जम को गुनाहूं के रास्ते पर चलने के लिए मजबूर किया उनको नजर में रखते हुए अदालत तबनात पसाद रोई को आईपीसी 304 के तहट जया प्रदा का जन्म 3 अप्रेल 1962 को आंध प्रदेश के राजमुंद्री में हुआ था इनके पिता कृष्णा राव तेलगू सिनमा से जुड़े हुए थे जबके मा नीला वेनी एक ग्रहनी थी जया प्रदा का पालन पोशन एक मध्यम वर्गे हिंदू परिवार में हुआ था इनका वास्तविक नाम ललिता रानी था जिसे बाद में बदला गया था ललिता रानी को बच्पन से ही डान्स में काफी दिल्चस्पी थी और ये स्कूल में कारिक्रमों में बढ़ चड़ कर हिस्सा लेती थी तेलगु फिल्म के एक निर्देशक की नजर इन पर पढ़ी और 14 साल की उम्र में ही उन्होंने तेलगु फिल्म भूमी कोसम में इन्हें डान्स करने की पेशकश कर दी बात इनकी पढ़ाई लिखाई की करें तो इन्होंने अपनी शुरुवाती पढ़ाई तेलगू मिडल स्कूल राजमुंद्री आंध प्रदेश से की और फिर कॉमर्स में सनातक किया साउथ के फिल्मों में इन्हें पहले डांस का और फिर एक्टिंग का मौका मिला और देखते ही देखते महज 17 साल की उम्र में ही जिया प्रदा साउथ इंडियन फिल्मों की एक बड़ी स्टार बन गए साल 1977 की तेलगू फिल्म अदावी रामुडू बॉक्स ओफिस पर एक बड़ी हिट रही और इससे जिया प्रदा को काफी पहचान मिली इसे साल इनकी एक और फिल्म सुपर हिट रही सनदी अपन्ना और बॉलिवूड की नजर इन पर पड़ी फिल्म मेकर के विशुनाथ ने 1979 के फिल्म सरगम में जिया प्रदा को कास्ट किया और इनके टैलेंट से बॉलिवूड को इंट्रोड्यूस कराया शुरुवाती दिनों में इन्हें हिंदी बोलने में काफी दिक्कत हुआ करती थी जिसके चलते इन्होंने हिंदी भाषा सीखना शुरू किया और इस पर काफी मेहनत की 1982 में निर्देशक के विशुनात ने इन्हें हिंदी फिल्म कामचोर से दुबारा लॉंच किया जिसमें इन्होंने पहली बार धारप्रवा हिंदी में अपने डायलोग बोले तुम्हें इस घर के दामाद हो, ऐसे घर जवाई बनने के क्या जरुत है इसके बाद तो सिलसिला चल निकला और जिया प्रदा ने हिंदिस सिनमा में अपनी खास जगह बना ली उस दौर के लगभग सभी बड़े सितारों के साथ जिया प्रदा बड़े पर नज़र आई जितेंद्र और अमिताब बच्चन के साथ तो इनकी जोड़ी ने ऐसा धमाल मचाया की दर्शक मूरीद हो गए इसके अलावा जया प्रदा ने कमल हसन, मुहनलाल, रजनी कांत और मिथुन चक्रवर्ती जैसे बड़े अभिनेताओं के साथ भी काम किया और बेहद सफल रही असी नबेक के दशक में इनका फिल्मी करियर काफी बुलंदियों पर रहा और ये सब ही बड़ी बैनर और नामी फिल्मेकर्स की पहली पसंद रही जया प्रदा ने अपने करियर में दो सो से भी जादा फिल्मों में अभिने किया और खुद को साथ फिल्मों के साथ साथ हिंदिस सिनमा में भी बड़ा नाम बना लिया अब बात करते हैं इन से जुड़े विवादों की बॉलिवुड में अकसर ही दो एक्टरस के बीच की तकरार के किस से सुनने को मिलते रहते हैं श्री देवी और जया प्रदा के बीच का विवाद भी किसी से चुपा नहीं था अपने जमाने की इन दो मशूर अभिनेत्रियों ने कई फिल्मों में साथ काम किया किसे फिल्म में दोनों सगी बहने बनी तो किसी में पकी सहेली का किरदार अदा किया लेकिन असल जिन्दगी में दोनों के बीच 36 का आखड़ा रहा जो अकसर फिल्मी मैगजीन्स चटकारे लेकर छापते रहे दरसल फिल्म नगीना पहले जया प्रदा को ओफर हुई थी लेकिन बाद में उसमें इनकी जगा श्री देवी को ले लिया गया इस बात से जया प्रदा नराज हो गई फिर जब ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर सुपर हिट जाबित हुई तो जया की नराजगी और बढ़ गई यही नराजगी दोनों के बीच विवाद की वजह बन गई फिर तो दोनों हर चीज में एक दूसरे से कमपेटिशन करती और आपस में बात भी नहीं करती थी अगर दोनों को किसी फिल्म में साथ कास्ट किया जाता तो वो शूटिंग खत्म करती और अपने अपने घर चली जाती बड़ी बात ये कि श्री देवी के साथ जिया प्रदा ने लगभग एक दरजन फिल्मों में अभिने किया लेकिन फिर भी दोनों के बीच कई साल तक बात चीत बंद रही बले ही जिया प्रदा ने अपने करियर में सफलता का भरपूर स्वाद लिया लेकिन इनका नेजे जीवन हमेशा विवादों में घिरा रहा तो चलिए अब बात करते हैं इनकी जिन्दगी के सबसे बड़े विवाद की तो साल 1986 में जया ने फिल्म निर्माता श्री कांत नाहटा से शादी की जो की पहले से ही शादी शुदा थे और तीन बच्चों के पिता थे हलाकि ये शादी गुबचुब तरीके से हुई थी लेकिन मीडिया में तब तहलका मच गया जब दोनों के शादी की तस्वीरें सामने आई इसके बाद दोनों ने अपनी शादी को सब के सामने कुबूल कर लिया जाहिर है कि इस शादी के चलते जया विवादों में घिर गई और हर तरफ इनकी खूब आलोजना होने लगी बता दे कि श्रीकांत नहाटा ने अपनी पहली पत्नी से तलाक नहीं लिया था और जया प्रदा दूसरी औरत बनकर इनके साथ रह रही थी जाहिर है कि कानोनी तौर पर इन्हें पत्नी का दर्जा हासिल नहीं हुआ और इसी वजह से इन्हें अजीब नजरों से देखा जाने लगा असली विवाद तो तब खड़ा हुआ जब जया प्रदा से शादी के बाद भी नहाटा अपनी पहली बीवी के बच्चे के फिर से पिता बने वहीं जया प्रदा की कोई संतान नहीं हुई जिस वजह से इन्होंने अपनी छोटी बहन के बच्चे को गोद लिया लेकिन जाहिर है कि ऐसी शादियां कितनी चलती है कुछ साल बाद श्रीकांत नहाटा से जया अलग हो गई इसके अलावा भी जया प्रदा का नाम अपनी कोई एक्टर जितेंद्र के साथ जुड़ा तो साथ ही राजनिती में आने के बाद SP लीडर अमर सिंग के साथ भी इनके रिष्टे को हमेशा संदेह की नजरों से देखा गया और कई बार इन्हें अभधर टिपणियों का भी सामना करना पड़ा अब बात करते हैं इनकी राजने तेक पारी की साल 1983 में जब एंटी रामा राव आंध्र प्रदेश के मुखे मंत्री बने तब जया प्रदा के कई निर्वाचन शेत्रों में उनके लिए प्रचार किया और इसके बाद तेलबू देशम पार्टी जोइन कर ली कुछ समय तक चंदरबाबू नैडू के साथ काम करने के बाद इन्होंने टीडीपी से इस्तीफा दे दिया और समाजवादी पार्टी में शामिल हो गई 11 मई 2009 को इन्होंने आरोप लगाया कि समाजवादी पार्टी के नेता आजम खान इनकी आपत्ती जनक तस्वीरों को डिस्टिब्यूट कर रहे हैं लंबे चले विवाद के बाद साल 2010 में इन्हें अमर सिंग के साथ पार्टी से निकाल दिया गया साल 2011 में जिया प्रदा ने अमर सिंग के साथ अपनी पार्टी राश्ट्रिय लोक मंच का गठन किया और 2012 में उत्तर प्रदेश विधान सभा चुनाव में 403 विधान सभा सीटों में से 360 सीटों पर चुनाव फाइट की लेकिन अफसोस पार्टी एक भी सीट जीत नहीं पाई साल 2014 में इन्होंने राश्ट्रे लोगदल पार्टी जोइन कर ली और बिजनोर सीट से लोगसभा चुनाव लड़ी लेकिन इन्हें इस चुनाव में भी हार का सामना करना पड़ा इसके बाद एक बड़ा बदलाव हुआ और 26 मार्च 2019 को जया प्रदा बीजेपी में शामिल हो गई और आजम खान के खिलाफ उत्तर प्रदेश के रामपुर से लोगसभा चुनाव लड़ी लेकिन बीजेपी की लहर के बावजूद इस बार भी इन्हें हार का सामना करना पड़ा जया प्रदा ने लगभग साप भाशाओं में फिल्में की अब ये चिन्नई में एक थियेटर की मालकिन भी है 2019 चुनावी घोशना के अनुसार ये 27 करोड संपत्ती की मालकिन है और काफी लविश लाइफ स्टाइल कैरी करती है फिल्हाल जया प्रदा के पास कई महेंगी गाड़ियां हैं जिनमें मर्सिडीज बेंज, फोर्ड आइकॉन, जाइलो महिंद्रा, आउटलेंडर और फोर्ड एंडेवर शामिल है तो दोस्तों आपको हमारा आज का ये एपिसोड कैसा लगा, कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताईएगा आपको जया प्रदा की कौन सी फिल्म या कौन सा गाना सबसे अच्छा लगता है, ये भी शेयर करना मत भूलिएगा इसे तरह के कुछ और किसे कहानियों को जानने के लिए आप हमारे दूसरे चैनल ड्रामा सिरीज इंडियन और वो पुराने दिन को भी देख सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और यूट्यूब के थैंक्स बटन के जरीए आप हमारे काम को सपोर्ट भी कर सकते हैं तो चलिए फिल्मी दुनिया के ऐसे ही कुछ और रोचक किसे कहानियों के साथ अगले एपिसोड में आप से फिर होगी मुलाकात फिलाल मुझे दीजिए इजासत नमस्कार